नमस्कार दोस्तों कैसे हैं आप लोग? I hope कि आप सभी लोग बढ़िया होंगे और इसी उमीद के साथ आज का वीडियो शुरू करते हैं दोस्तों इस वीडियो में हम लोग कवर करने वाले हैं मुंबई इंडियन्स वर्सर्स केके आर यानि की कॉलकत्ता के बीच जो आज का 56 मैच खेला जाने वाला है इस मैच को हम लोग कवर करने वाले हैं और यह मैच बहुत हैं इंट्रेस्टिंग हो सकता है कैसे हो सकता है देखिए एक तो दोवे टीम है न वो mathematically आउट हो चुकी आईपिल से दूसरे चीज आज आज आपको KKR की टीम में बहुत बड़े बदलाव और unexpected बदलाव देखने को मिल सकते हैं तो थोड़ा सा समल के चलिएगा इस मैच में क्योंकि यह मैच है न वो totally है वो एक different way पर जाने वाला है तो थोड़ा सा समझने की कोशिस करना अगर आप लोग वाकई में जीतना चाहते हो easily मैच को समझना चाहते हो तो without any second skip कि यह पूरा वीडियो देख लेना और अगर आपने अभी तक हमारे यूटूब चैनल को सबस्क्राइब नहीं किया है सबस्क्राइब कीजिए यहाँ पर red बटन में जो सबस्क्राइब बटन है उस पर क्लिक कीजिए और तुरंद बैल आइकन को प्रेस कीजिए जिससे की next वीडियो जैसे ही मैं upload करूँ वो आप सबसे पहले देख सके giveaway के बारे में आपको बता दूँ कि आगे इस वीडियो में आपसे दो सवाल पूछे जाएंगे आपको बस उन दोनों सवालों के सही जवाब देने हैं इसमें 10 विनर्स होंगे टॉप 10 विनर्स को मिलेंगे 22,000 रुपए बस conditions यह रहेगी कि आपको वीडियो पूरा देखना है और वीडियो को आपको करना है लाइक तो अभी से लाइक कर दीजिए बाद में शायद आप बूल जाओ तो लाइक कर दीजिए वीडियो को अब चलिए हम लोग वीडियो की शुरुआत करते हैं और डिसकस करते हैं इस मैच को लेके यहां से देखेगा मुंबई इंडियन्स वर्सर्स कोलकता नाइट राडर्स का यह मैच होगा और आप यह बोल सकते हो कि अच्छा मैच होने वाला है इंट्रेस्टिंग मैच होने वाला है इसको डीपली कवर करें उससे पहले एक इंपोर्टेंट चीज और वो है हमारा टेलिग्राम चैनल दोस्तों final update के लिए हमारे टेलिग्राम चैनल से जोईन हो जाएगा यह जो आप वीडियो देख रहा है इसके description में जाओगे आपको टेलिग्राम चैनल का link मिल जाएगा जहां से आप लोग easily है वो टेलिग्राम चैनल को जोईन कर सकते हैं आपका कोई पैसा ने लगेगा को जो फाइनल टीम है वो टोस के बाद आपको टेलिग्राम पर अपडेट कर दे जाएगी तो जल्दी से जाएए डिस्क्रिप्सिन में लिंक है टेलिग्राम चनल से जुड़ना मती भूल लिएगा यहां से वेन्यू को लेके बात करते हैं दो डी वाई पाटल स्टेडियम मुं boundaries की dimensions है, वो थोड़ी सी बढ़ी है, इसका मतलब एक दूसरी चीज, dimensions बढ़ी है, दूसरी चीज, यहाँ पे other venues के comparison में, बाहु साना, वो काफी ज़्यादा है, यानि कि जो गेंदबाज, short गेंदबाज ही करते हैं, कही न कही उनको advantage मिलती है, और वो यहाँ पे wicket निकालती है इस चीज का आप लोग ध्यान में रखना, अभी तक यह जो wicket रही है, यह average रही है, यहाँ पे कभी-कभी high scoring भी matches दिखें, और ज्यादा matches यहाँ पे है न, average matches देखने को मिलें, 160 और 170 के करीब, जब भी बड़ा score बनाए, वो chest नहीं हुआ है, यहाँ पे काफी matches खेले जा च करेगी, थोड़ा बहुत swing मिलेगा, लेकिन उस type का swing जो की शुरुआत के matches में मिला था, maybe आपको देखने को न मिले, यहाँ पे जो matches खेले गए, इनको आप लोग देखते जाए, सारे matches आपके सामने हैं, सारे matches, ज्यादा आपको है न, वो average matches ही देखने को मिलेंगे, यहाँ पर last के आपको 3-4 matches दिखाऊ न, तो यह देखेगा, यह last के 3-4 matches आपको दिखाता हूँ, यह देखे, यह देखे, यह एक average match हुआ, chess भी हो गया, 14 wickets की दी, 12 fasters को, 2 spinners को, यह average हुआ, chess नहीं हुआ, यह भी average हुआ, chess हो गया, यह भी average हुआ, chess हो गया, यह बड़ा score बना, ज 11 wickets, 17 wickets, 14 wickets, means, कि 13-14 wickets गिर रही है, इसका मतलब आप कम से कमना, वो 4 गेंदबाजों के साथ जा सकते हैं, क्योंकि 14-15 wickets अगर गिरती हैं, इसका मतलब 2-3 गेंदबाज हैं, जो की 2-3-3 wickets यहां पर निकाल सकते हैं, और निकाल भी रहे हैं, तो यह चीज़ी आपको follow कर नहीं है, जब आप अपनी fantasy की team बनाते हो, ध्यान में रखेगा, अब यहां से मुंबई की play लिए हूँ, दोस्तों मुंबई की play लिए हूँ, रोही शर्मा, इशान किशन, सूरिय कुमार, तीलक वर्मा, कायरोन पोला, टिम डैविड, डैनिल सैंस, मुर्गन अस्विन, कु रोही शर्मा और इशान किशन, इस सेजन फोरम में दिखें नहीं है, लाश्ट मैच इनका काफी बढ़िया रहा, head to head में दिखोगे 44 कावरज है, और इशान किशन का 19 कावरज है, इसान किशन थोड़ा सा head to head में फसे है, उसके लाओ यहां पे venue पे 11 कावरज है, उसके पर बाद में बैटिंग करना उतना इजी नहीं होगा तो पॉर्पले के जो बैट्समान है वो थोड़ा सा अटैक करने की कोशिज करेंगे क्योंकि पॉर्पले में रंस करना है या पर काफी जी हो जाता है यह दोनों मेरे लिए इंपोर्टेंट पिक रहेंगे तीसरा इंपोर्टेंट भी क्या से सूर्य कुमार यादव रहेगा टॉप फोर है ना ये टॉप फोर सूर्य कुमार यादव तिलक वर्मा ये टॉप फोर में से टॉप फ्री को आपको लेके जाना है यहाँ पर सूर्य कुमार यादव का 42 का आवरेज रहता है वेन्यू पे 41 क सीजन काफी बढ़िया रहा है लास्ट के एक मैच को निकाल दो कैप्टन सी मैटालियर रहते है तीलक वर्मा का सीजन बहुत बढ़िया रहा है ट्रेड में देखोगे ना तो 38 का एवर्मा एक मैच खेले थे 38 रंज किया थे वेन्यू पे 73 का एवरेज है इनका यानिकी वेन्यू पे मुंबई की टीम हैना वो इस वेन्यू पे कई ना कई फसी है और वहाँ पे तीलक वर्मा ने स्कोरिंग किया है तो तीलक वर्मा एक इम्पोर्टन पिक रहेंगे यहाँ से 4 मेचिन टॉप 4 में से टॉप 3 को आप लोग लेके जा सकते हो उसके लाएं यहाँ से काईरान पोलार की बात करते हैं अगर MI की टीम पहले बैटिंग कर जाए उस कंडिशन में ले सकते हो अधरवाइस ड्रॉप कर सकते हो एक चीज़ आपको कहीं न कहीं थोड़ी बहुत गेंदबाजी दे सकते हैं टीम डैविड की बात करते हैं लास्ट मैच में अच्छा फिनिश किया 44 की है एक इंपक्ट वाले प्लेयर रहेंगे लेकिन जब MI की टीम पहले बैटिंग करें उस वक्त जादा इंपोर्टिंश सी रहेगी इनकी एड़ टो एड़ खेले नहीं है वेन्यू पे दो मैच में 21 रन इनों ने किया है लास्ट मैच में आपको पता होगा डैथ में 200 डाला था और डिफैंस भी किया था अपनी टीम को इंपक्ट वाले प्लेयर है आपको कहीं ना कहीं थोड़ा बहुत बैटिंग से भी पॉइंट देश सकते हैं तो मेरे लिए important रहेंगे game challenge रहेंगे head to add में एक match में एक विकेट वेन्यू पे तीन मैच में पांस भी कर निकाल चुकिया है लास्ट के कुछ match निके लिए बढ़िया रहे है और middle orders में उतने impact वाले player ओलकता के पास है नहीं तो आपे उनके लिए दिक्कते कर सकते हैं कुमार कार्टकर या आपके लिए एक differential pick बनेगी आप लोग लेके जा सकते हो यहां से जस्परीद भूमरा दोसों जस्परीद भूमरा तीन विकेट सीजन ज्यादा तरह आपको विकेट लैस मैच जी मिलेंगे लेकिन अगर defend करती है MI की टीम उस वक्त drop कर सकते हो लेकिन अगर MI की टीम पहले bowling करें जहां तक मुझे लगता है आप जस्परीद भूमरा और rally Meredith दोनों के साथ जाए ये rally Meredith पहले bowling में important हो जाते है जस्परीद भूमरा पहले bowling में important हो जाते है क्योंकि rally Meredith जादा योरकर्स गेंदबाजी नहीं करते हैं जिसकी वज़ए से यहाँ पर boundaries भी लगती है और wickets भी मिलता है यह चीज आप लोग follow केजीगा यहाँ पर आप लोग देख सकते हैं चार मैस में पांच विकेट ये निकाल चुके है यह थी इनके full stats अब देखेगा यहाँ से कोलकता की प्लेंग लियों जिनमें हो सकते हैं बहुत सारे challenges देखे है क्या इंदरजीत बाबा इंदरजीत इनको ड्रॉप किया जा सकता है आरोन फिंच स्रिये शेयर निती स्राना रिंकु सिंग को ड्रॉप किया जा सकता है अंडे रेशल सुनील नायन हरसित राना को ड्रॉप किया जा सकता है टिम साउती अंकुल रोई सीवम मावी यहाँ पर प्लाय में जो इनकी तरब से गेंदबाजी करते हैं हर्षित राना वैसे सीवं मावी और टीम शाउती डैथ में टीम शाउती और आंडे रशल अब आंडे रशल लास्ट मैच में डैथ में गेंदबाजी की यहां डेर्थ में गेन बाजी कराएंगे, इस चीज़ का आप लोग ध्यार में रखेगा, यहां पर दिखीगा, आपको वैंक के टेस, आईयर, वो आपको खेलते भी वापस दिख सकते हैं, आपको वापस Sam Billings भी दिख सकते हैं, आपको स्टैट्स दिखा दूगा, फुल स्टैट्स में जाओगे, बाबा इंदर्जीत एक ओपनर है, डिफरेंशल रहेंगे, लेकिन मुझे लगता है, इनको ड्रॉप किया जा सकता है, आरॉन फिंच देखिए, आरॉन फिंच यहां पर चार मैचस, पांच मैच खेल, उसको बावजूद इनकी कोई बड़े इनिंग्स है नहीं, थोड़ा सा इंस्विंग से प्राब्लम है, बाकी अच्छे प्लेयर है, स्पिन से भी थोड़ा सा फस्ते हैं, यहां पर हैट टो हैट में देखोगे, 30 कावरेज वेन्यू पे इनका 25 रंद किया है, एक मैच खेले, जहा नितीस राना, दोस्तों नितीस राना का यह सेजन उतना खास नहीं रहा है, हैट टो हैट में देखोगे, 25 कावरेज है, वेन्यू पे देखोगे, 12 कावरेज है, एक दो बड़ी इनिंग्स यहां पे इनके बैट से निकली है, लेकिन वो इंपक्ट वाले इनिंग्स जिसको ह बल्ले बाजे देश के, मां को स्मोल लीग के रिए सज़स्ट नहीं करूगा, ग्रेंड लीग पिक है, आंड्रे रसल एक इम्पोर्टेंट पिक है, वेन्यू पे देखोगे, एक मैच में चार रन, वेन्यू पे आप लोग देखोगे, दो मैच में 73 रन बना चुक है, चार इनको देखा ली है, यहाँ पर आप लोग देख सकते हैं, इंस माच में टेश स्वेकेट, वेन्यू पे देखोगे, दो मैच में 1 विकेट, इस सेजन आप लोग देखे, उतना बढ़िया सेजन ही रहा, इकना economically याना वो इनका भी बढ़िया राय जस्पी दूमरा किता है लेकिन विकेट लेस थोड़ा सा रहे हैं लास्ट मैच आप देखोगे 22 रन पलेस एक विकेट आप लोग स्मोल लिग में easily लेके जा सकते हो चांस ले सकते हो हरसित राना एक उप्चन है जिसको ड्रॉब भी किया जा सकता है उसके लाट टीम शाउती जो की डैथ में गेन बाजी करते हैं लगातार कंसिस्टेंसी के साथ विकेट निकार रहे हैं अगर केकियार की टीम पहले बोलिंग करती है तो यहाँ पे टीम शाउती बनते हैं अगर डिफरेंस करती है उस वक्त आप डॉप कर सकते हो अंकुल रोय आपके पास एक उप्चन है अगर आप लोग लेके जाना चाहो थोड़ी बहुत आपको बैटिंग भी दे जाएंगे सीवम मावी सीवम मावी आपके पास एक उप्चन बसते हैं दो मैच में तीन विकेट वेन्यू पे एक मैच में एक विकेट डिफरेंशल पिक रहेंगे सीवम मावी इस चीज़ को फोलो किजीगा वेंकेटेस अईयर अगर खेलते हैं तो जहां तक मुझे लगता है एक इंपोर्टेंट पीकाप के लिए बन सकते हैं क्योंकि जो ब्रैंडन मैकुला मैं उन्होंने बोला है कि वेंकेटेस को चांसस दिये जाएंगे अभी भी तो वेंकेटेस अईयर यहां पे खेल सकते हैं और आपके लिए गेम चेंजर बन सकते हैं कौन वेंकेटेस अईयर बाकि यहां से आप लोग देखोगे हैड टो एड में इस सीजन का जो मैच हुआ था माई ने 161 किये थे, KKR ने चेस कर लिया था यादो ने बाउन किये थे, तिलग वरमा ने 38, Pat Kamins दो विकेट्स यादो को एक विकेट, Pat Kamins ने 56 रन भी किये थे उसके लबाव ऐर ने 50, मुर्गन अस्विन को 2 विकेट और टाइमन मिल्स को यहां पे 2 विकेट मिले थे तो यह players थे जोने last match में perform किया है बाकी यहाँ पे निती स्राना का perform है गिल का perform है ट्रेंड बोर्ड का जो की है नहीं Pat Cummins का यहाँ पे भी है Roy Sharma का perform है जो की काफ़ी लोग है वो यहाँ पे एदर उदर हो चुक है वो खेल नहीं रहे हैं जस्पीत बुमरा ने एक बालेगन खेले अच्छा है उसके लाबा मुर्गत अस्वी ने एक बार जैदे उनाड कट ने दो बार डैनियल सैम्स ने एक बार तो श्रियेश एर को कही ना कहीं सारे गेंदवाजों ने आउट किया भाई अंडे रशल की बात करते हैं जस्पीत बुमरा के सामने श्ट्रगल है अंडे रशल का तीन मरतबा आउट और ये बैटल आपको देखने को मिल सकता है बाकी कुछ खास खेले नहीं है डैनियल सैम्स की बहुत बढ़िया पिटा है 11 में 33 किये हुए है जिंक्या राणी अगर खेलते हैं उस सैम बिलिंक्स का भी अगर खेलते है तो इनके स्टेट्स है आप लोग यहां से देख सकते हो नितिश राना की बात करते हैं तो का हिरान पोलाइड ने एक बार मुर्गन अस्वी ने एक बार आउट किया है बाकी किसी के साथ ज़्यादा मैच अपस नहीं है वेंकटेस अईयर का भी आप देख सकते हैं जस्पीत बूमरा के सामने एक विकेट है बाकी फैबियन अलेन को 19 बोल में 35 खासी पिटा ही है कुछ खास ज़्यादा मैच अपस आपको दिखेंगा नहीं यहांसे रोही शर्मा की बात करते हैं देखे सुनील नाराइन के सामने फसे है 9 मरतबा आउट किया है सुनील नाराइन ने रोही शर्मा को 170 में 150 सी सीवा मावी ने दो बार आउट किया है तो सीवा मावी के सामने भी फसे हैं उसके लाब वरुन चक्रवर्ती को अच्छा कहले है, टिम साउती के सामने चार बार विकेड फेक है, तो रोही शर्मा के लिए कहीं न कहीं यहां से प्रॉब्लम है, उमेश यादों ने पांच बार आउट किया, अगर यह उमेश यादों कहलते हैं तो यह भी फोकस करना आप लोग, यह बहुत रोही शर्मा कहीं न कहीं केक्यार के सामने फसते वे दिख सकते हैं, सुर्य कुमार यादों की बात करते हैं, पैट कमिन्स ने दो बार आउट किया है, यहां पे आंड्रे ने, उमेश ने, टिम शाउती ने, वरुन चक्रवर्ती ने एक बार बाकि सुनील कि उन्होंने बाउंस का यूज किया है, और बाउंस पे शोर्ट सेलेक्शन करते हुए, इशान किशन आउट वे, काईरॉन पोलार की बात करते हैं, पैट कमिन्स ने तीन बार, यहां से पांच बार है, वो आण्डे रशल ने, तीन बार टिम शाउती ने, और सुनील नारा को पहला सवाल, दोस्तों हमारे giveaway का पहला सवाल यह रहेगा, कि आज के मैच में जो इशान किशन है, वो कितने fantasy points आपको देने वाले हैं, यह पहला सवाल रहेगा, दूसरा सवाल आपको आगे मिलेगा, यहां से विकड़ केपिंग सेक्शन से इजिली आप इशान किशन के स जा सकते हो यहां से बाबा इंदर जीत है जो कि स्मोल लीग के लिए उतने इंपोर्टेंट नहीं है लेकिन दोस्तों जोब ग्रैंक लीग खेलते हो वहां पे क्या कर सकते हो इसको ड्रॉप करके बाबा इंदर्जीत और इंदरशीत के साथ जा सकता है। और यहाँ पे आपको Sam Billings और Sheldon Jackson में से कोई एक दिखेगा, बैटिंग सेक्स में सूरिया को ले लिया, अईयर को ले लिया, दोस्तों तिलक वर्मा मेरा लेने का मन है, लेकिन शायद मैं ले ना पाऊं, लेकिन एक impact वाले player है, यहाँ पे तिलक वर्मा का सीजन बहुत लाजवाब रहा है, कही न कहीं तोसा Among the Ground भी खेलते हैं, बड़ी boundaries है, इस venues पे तिलक वर्मा की काफी बढ़िया performance रही है अभी तक, तो इस तीस को आप लोग ध्यान में रखेगा, रोहिंश शर्मा को मैंने लिया, नितीश राना आपके पास एक option बनते है, लेकिन अभी तक वो impact दिखाया नहीं है, boundaries की length बढ़ी है, थोड़ा सा attack करना पसंद करते हैं, तो शायद अपना wicket फेक जाए, आरोन फिंच देखे, मैं जाते जाते जो एक मेरा important जो differential पिक रहेगा ना, वो आरोन फिंच रहेंगे इस match में, especially अगर केक यार की टीम पहले बैटिंग करती है, जो आरोन फिंच है, इसको मैं small league में भी लेने की कोशिज करूँगा, ये game changer बन सकते हैं, बाकि टीम डैविड आपके पास एक option है, अगर यहाँ पे MI की टीम पहले बैटिंग कर जाए, ले सकते हो, impact वाले player है, बाकि मैं यहाँ से क्या कर रहा हूँ, मैं तीन players के साथ जा रहा हूँ, all around section में देखेगा, मैंने Andre को ले लिया, काईरान पोलाट, अगर MI की टीम पहले बैटिंग करती है, उस condition में important रहते है, सुनील नारायन को आप ले सकते हैं, मैंने Daniel Samz को लिया, यहाँ से चलो मैंने सुनील नारायन को भी लिया है, सुनील नारायन को मैंने क्यों लिया है, पता है, सुनील नारायन को मैंने इसलिए लिया है, तो वो आपको कर सकते हैं, सुने लिना रहे हैं, उसके लवाँ यहां से आप लोग देखो के सुधित रोई है, सुधाकर रोई है, आप लोग अंकुल रोई है, अगर आप लोग लेना चाओ, बॉलिंग सेक्षन में, यहां से उमेश यादव खेल जाए तो देख लेना, टीम अगर आप लोगों को बताओ, आप लोग क्या कर सकते हो, मुर्गर अस्विन को अगर आप लोग ड्रॉप कर सकते हो, मुर्गर अस्विन के जिगह है, डिरेक्ट आप लोग आरोन फिंच को ले सकते हो, आरोन फिंच मेरे लिए इंपोर्ट रहेंगे, और यहां पे अगर इ इंच एंट्री मार सकते हैं, सुनियन नारायन यहां से आउट हो सकते हैं, दूसरे चीज यहां पर अगर मैं आपको बताओं, यहां से मैं आपको दिखाता हूं, यहां से रैली मेरेड़त और यह, इन दोनों में से कोई एक है, वो बाहर एंट्री मार सकता है, और कोई एक अं मैं कितनी रंस करने वाले हैं इनडो सवालों का साइजा जवाब देना है आप Captain कैप्तन सी के लिए सूरिया इशान की शन आंड्रे रषाल यहांसे मैने क्याए किया सूरिय कुमार को कैप्तन सी लिए वास्कत्न सी वास्कार हैर को देदी आंड्रे रreshाल अगर यहां पे पांच जूम उय पुरर रहते हैं अपनी टीम के लिए तो आंडे रेश्ट्र आपके लिए बाश्ट काप्टन वाइस कप्टन रहेंगे तो इस चील का आप जान मरखना आप इजली इनको काप्टन वाइस क्प्टन बना सकते हो बागी ये इनिशल टीम है फाइनल आपको टेलेग्राम पर मिल दिया हुआ है, I hope आपको वीडियो पसना है होगा अगर वीडियो पसना है तो वीडियो को लाइक कीजिए चनल को सब्सक्राइब जोर कीजिए धन्यवाद